Hi everyone, welcome back to my channel. और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये ग्लैम लुक शेयर करने वाली हूँ जो कि काफ़ी पसंद किया जा रहा है मेरे INSTAGRAM पे। और मुझे अगर आप लोगों ने INSTAGRAM पे अभी तक फॉलो नहीं किया तो INSTAGRAM पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। मैं आपको यहाँ पे प्रोडक्ट की भी नॉलेज देती जाऊँगी, सारी चीज़ें प्रोडक्ट्स के बारे में भी समझाऊँगी और ट्रिक्स भी समझाऊँगी, तो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा इस वीडियो को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर फेस को कर लिया था बहुत ही ज़्यादा अच्छे से क्लीन वेट टिश्यू की हेल्प से। कोई भी मेकअप या सनस्क्रीन नहीं लगा होना चाहिए जब भी आप मेकअप स्टार्ट करने वाले हैं अपने क्लाइंट का। और यहाँ पर स्टार्ट किया है मैंने मॉइस्चराइज़र से। मॉइस्चराइज़र को मैंने अच्छे से अप्लाई कर दिया पूरे फेस पर। उसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ क्रीम मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ क्रीम बेस्ड प्राइमर जो कि ड्राई स्किन के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल होता है। और जिस मॉडल पे मैं अभी ये मेकअप आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ उनकी स्किन ड्राई है, तो मैंने यहाँ पर क्रीम बेस्ड प्राइमर अप्लाई किया है।
नाउ इसके बाद मैं कर रही हूँ फेस को कलर करेक्ट, और जो कि मैंने यहाँ पर ऑरेंज कलर का कलर करेक्शन यूज़ किया है। एल ए प्रो का कलर करेक्टर है ये। और यहाँ पर मैं इसको अच्छे से अप्लाई कर दूँगी जहाँ जहाँ भी डार्कनेस लग रही होगी मुझे फेस पे। बेसिकली आप जब भी देखेंगे तो आपके क्लाइंट के अंडर आई एरिया पे या फिर माउथ एरिया पे ज़रूरत होती है कलर करेक्शन की। नेक्स्ट मैं एक डैब ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी कंसीलर को। और सबसे मेन जो काम होता है आपके मेकअप में वो ब्लेंडिंग होता है। और ब्यूटी ब्लेंडर हमेशा गीला होना चाहिए और उसको उसका जितना भी पानी है वो आप निकाल लो। और किस तरीके से हम ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करते हैं ये मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुकी हूँ एक सिंगल वीडियो में, लेकिन आप लोगों को ब्यूटी ब्लेंडर किस तरीके से हमें यूज़ करना चाहिए ये ज़रूर आना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने ब्लेंड कर लिया अच्छे से।
नाउ कलर करेक्शन के बाद मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ फाउंडेशन। जो फाउंडेशन है ये है दो फाउंडेशन मैंने यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। फॉरएवर 52 के फाउंडेशन है। मैं इनका लिंक आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी जितने भी मैंने प्रोडक्ट्स यहाँ पर अप्लाई किए हैं। बिकॉज़ दो फाउंडेशन यहाँ पर यूज़ करने का मेरा जो मोटिव था वो ये, क्योंकि इनकी जो स्किन आप देख सकते होगे कि थोड़ी सी कहीं कहीं पे ब्लैक ब्लैकनेस है स्किन पे और अनइवन स्किन है। तो जब भी आपकी कोई क्लाइंट अनइवन स्किन के आए तो आप दो फाउंडेशन यूज़ करें, एक लाइट कलर का शेड उसमें और उसके अलावा एक थोड़ा सा डार्क कलर का। तो उन जो भी जब भी आप लाइट प्लस डार्क कलर का शेड अप्लाई करेंगे तो आपके क्लाइंट के हिसाब का शेड आपको मिल जाएगा। तो ये दो दो तरीके का शेड आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। तो नेक्स्ट मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ के ब्यूटी का कंसीलर जो कि लाइट शेड में है, जो मेरी क्लाइंट जो मेरी मॉडल है उनका ही शेड है, बहुत ज़्यादा डार्क लाइट शेड नहीं लिया मैंने यहाँ पर। उसके बाद मैंने यहाँ पर अगेन डैब ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर लिया पूरा कंसीलर। नाउ नेक्स्ट मैं यहाँ पर शुगर का ट्रांसलेशन पाउडर अप्लाई कर रही हूँ। ट्रांसलेशन पाउडर ज़रूर अप्लाई करना चाहिए।
सो, अब मैं यहाँ पर आई मेकअप स्टार्ट कर रही हूँ। आई मेकअप को स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पर फाउंडेशन हमेशा अप्लाई करती हूँ और फाउंडेशन को भी मैं ब्लेंड कर लूँगी, उसके बाद कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करूँगी।
स्टार्ट करूँगी मैं सबसे लाइट शेड से और मैं अपने आई शेडो ब्लेंडिंग ब्रश में लाइट शेड ले रही हूँ और इसको मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी। आउटर we से स्टार्ट करूँगी और उसके बाद मैं इनर we तक लेकर आऊँगी। और लाइट शेड को मैं तब तक ब्लेंड करूँगी जब तक कि मुझे डिज़ायर्ड क्रीज लाइन नहीं मिल जाती है। ऐसा आप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा आई मेकअप आज का डिफरेंट किया है मैंने। नेक्स्ट मैं यहाँ पर डार्क शेड अप्लाई करूँगी। उसके डार्क शेड को मैं आउटर we पे अप्लाई करूँगी एंड then उसको बहुत अच्छे से ब्लेंड करूँगी। आप देख सकते होगे। देखो आई मेकअप में भी ना सिर्फ ब्लेंडिंग का ही खेल है। जितना अच्छा आप ब्लेंड करेंगे उतना अच्छा ही आपका आई मेकअप होगा। एंड आप यहाँ पर ऑलरेडी देख चुके हैं कि मैंने सिर्फ दो शेड अप्लाई किए हैं, एक लाइट शेड एंड एक डार्कर वन। बस दो शेड अप्लाई कर दिया एंड that's it. उसके बाद सेंटर ऑफ द आईज़ पर मैंने जो प्रेस्ड शिमर जो हमारे you know eye shadow palette में होते हैं, हल्के जो ग्लिटरी होते हैं, वो मैंने अप्लाई किया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर एक फ्लफी ब्रश लेकर ऑलरेडी मैंने ट्रांसलूसेंट पाउडर को हटा दिया है पूरे फेस पर से। नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट मैं एक एंगुलर ब्रश लेकर ब्राउन शेड को you know जो नीचे की आंखें होती हैं, यहाँ पे काजल हम अप्लाई करते हैं, उसके बाहर वाली लाइन पर मैं इस तरीके से ब्राउन शेड अप्लाई कर रही हूँ। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर मेकअप स्टूडियो का ग्लिटर ग्लू अप्लाई किया। उसके बाद मेरे पास यहाँ पर फॉरएवर फिफ्टी टू का जो फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं लूज़ ग्लिटर्स जो होते हैं फॉरएवर फिफ्टी टू के हैं, ये स्टार डस्ट, वो अप्लाई कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं यहाँ पर मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ upper lashes and lower lashes पर अच्छे से। नाउ यहाँ पर आईब्रो को सेट करूँगी। थोड़ी जो मेरी मॉडल है उनकी आईब्रो बहुत ही लाइट है, तो यहाँ पर मैंने स्विस ब्यूटी की ब्राउन आई शेडो जो I am sorry brown eyebrow pencil use कर रही हूँ। मैं हमेशा ही यही रिकमेंड करती हूँ कि मैं आईब्रोज़ को बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक नहीं करती हूँ, जो नेचुरल आईब्रोज़ हैं उनको ही मैं फिलअप करती हूँ पेंसिल की हेल्प से एंड then उसको ब्रश कर देती हूँ, जिसे कॉम कर देती हूँ, सो that जितने भी ब्राउन शेड होता है वो अच्छे से आईब्रोज़ पर सेट हो जाता है। जैसे कि आप लोगों को ऑलरेडी यहाँ पर पता है कि ये Glam Makeup है, तो मैं यहाँ पर कॉन्टोरिंग पे थोड़ा सा ध्यान दूंगी और कॉन्टोरिंग अगर सीखनी है तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना। मैं यहाँ पर एन वाई की टॉफ़ी स्टिक है जो कि क्रीम बेस्ड फार्मूला है, यहाँ पर मैं ब्राउन्जर अप्लाई नहीं करूँगी। क्यों ब्राउन्जर अप्लाई नहीं कर रही हूँ ये मुझे आप लोग बताएंगे कमेंट बॉक्स पे, जिसका आंसर मैं ऑलरेडी दे चुकी हूँ स्टार्टिंग में ही। और इसका आंसर अगर आप लोग दे दोगे तो मैं समझ में आ जाएगा कि आप लोग मेरे वीडियोस को बहुत अच्छे से देखते हैं। नहीं देंगे तो फिर मैं INSTAGRAM पे बहुत जल्दी आऊँगी लाइव, तब समझाऊंगी कि मैंने क्यों ब्राउन्जर अप्लाई नहीं किया था, बट मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप लोग मुझे आंसर दे पाएंगे। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ब्लशर अप्लाई कर लूँगी। कंटूरिंग मैंने कर ली है, कंटूरिंग को ब्लेंड कर लिया, ब्लशर अप्लाई कर लिया। ब्लशर को मैं यहाँ पर you know चिन पर और थोड़ा सा
चीक्स पर अप्लाई कर रही हूँ। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर हाईलाइटर अप्लाई किया है और सारे प्रोडक्ट्स का डिस्क्रिप्शन अगेन याद दिला दो, लिंक बॉक्स लिंक में मिल जाए, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सबका लिंक। यहाँ पर मेरे क्लाइंट की जो लिप्स हैं वो काफ़ी you know dark I mean काफ़ी ज़्यादा ड्राई थे। तो मैंने क्या किया कि वैसलीन अप्लाई की। वैसलीन अप्लाई करने के बाद मैंने एक ड्राई टिश्यू की हेल्प से जितनी भी ऊपर ऊपर से जो पपड़ी टाइप की होती है ना वो निकलती है ना, वो मैं हटा रही हूँ। अब मैं यहाँ पे ये हटाने के बाद जब आप you know lipstick apply करेंगे तो लिपस्टिक बहुत अच्छी लगेगी। तो, तो आप देख सकते हैं इनका ये फाइनल लुक गाइज। और मैंने आई फेक आई लैशेज़ भी अप्लाई कर दी हैं। आप चाहें तो फेक आई लैशेज़ को स्किप भी कर सकते हैं। Look at the final look. I am know कि आप लोग बहुत इम्प्रेस्ड होंगे इस पूरे मेकअप से। What a transition guys. अगर आप लोगों को मेकअप अच्छा लगा, पूरा वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर ज़रूर लाइक करिएगा। बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आने वाले हैं आप लोगों के के लिए। So yes, follow me guys, और मुझे ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे INSTAGRAM पे भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। Thank you so very much for watching. अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.